हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम बनाएंगे बिना bukram के गला। तो ये मैंने कट कर लिया है सूट, तो गला कट करेंगे। उसके लिए जैसे अंदर जो कपड़ा लगाना है उसी के ऊपर हम neck कट करेंगे। तो ये कपड़ा है, इसे हमें इस तरह से ऐसे ले लेना है और यहाँ पर ऐसे रखूँगी मैं। जितना बड़ा गला बनाना है उस हिसाब से आप लंबे में ले लें। और मैंने तो यहाँ पे पाँच इंच रखना है। तो यहाँ से नॉर्मल neck होता है हमारा अढ़ाई इंच, टू एंड हाफ इंच चौड़ा, बाकी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं जितना रखना है। और यहाँ से मैं लूँगी पाँच इंच, इस तरह से पाँच इंच लेंगे और यहाँ से ऐसे इसको एक बॉक्स बना लेना है और यहाँ से एक इंच तक ऐसे निशान लगाएंगे और यहाँ से इस तरह से ये हमें शेप बना लेनी है Round में। और यहाँ साइडों से जितना रखना है आपको चौड़ा, जैसे सवा इंच रख लेंगे यहाँ से। इसी तरह हमें यहाँ पूरे में सवा सवा इंच का ये निशान दे देना है। ऐसे इनको मिला लेंगे। यहाँ से कटिंग कर लेनी है। तो ये गला बन गया है। अब यहाँ पर हमें इसे अटैच करना है, तो इसे हमें सीधा ही रखना है और यहाँ पर इसका हमें ये मिडल पॉइंट ले लेना है। यहाँ पर सीधी लाइन लगा देंगे और ये इसका मिडल पॉइंट ये है, यहाँ पर सिलाई है। कपड़े को मैंने जॉइंट दिया है, थोड़ा कपड़ा था इसलिए। अब इस कपड़े को, ये इसका मिडल पॉइंट है, दोनों को मिला लेंगे इस तरह से, ऐसे रख देंगे। ये मार्किंग हमारी यहाँ भी आना चाहिए, तो इस कपड़े को हमें इस तरह से रखना है और यहाँ से ऐसे दबा देंगे। तो ये मार्किंग हमारी थोड़ी थोड़ी आ गई है, इसको हमें डार्क कर लेना है। दोनों कपड़े बराबर करके रख दिए हैं। यहाँ पर मिडल पॉइंट एकदम बराबर आना चाहिए और उसके बाद हमें यहाँ पर पिंस लगा लेनी है, जिससे कपड़ा हिले ना। तो यहाँ पर सारे में पिन लगा लेंगे। अब करनी है सिलाई। तो ये जो हमारा लाइन है यहाँ से यहाँ तक सिलाई कर देंगे। यहाँ पर सिलाई कर दी है। अब अंदर को हमें आधा इंच छोड़ के यहाँ तक मार्किंग कर लेनी है। इस तरह पूरे Round में मार्किंग कर देंगे और यहाँ से कटिंग कर लेनी है। कटिंग करने के बाद यहाँ से टक्स लगाने हैं, ये हमें ज़रूर लगाने हैं। अगर जब हम सीधा करेंगे तो एकदम हमारा फिनिशिंग के साथ कपड़ा बैठेगा, यहाँ पर कोई भी चुनट नहीं आएगा। और ध्यान रखना है सिलाई नहीं कटनी चाहिए।
ऐसे टक्स लगा देंगे और इस कपड़े को इसी तरह ऐसे फोल्ड करना है, ये ऐसे ही रहेगा। और यहाँ पर हमें किनारे से सिलाई लगाते जाना है, पूरे Round में ऐसे सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगा दी है। अब यहाँ पर टर्न करना बहुत आसान हो जाता है। जब हम इस तरह से सिलाई लगाते हैं तो इस तरह से हमें इस कपड़े को अंदर को मोड़ना है और एकदम फिनिशिंग के साथ ये हमारा बैठता है neck ऐसे सिलाई लगाने से। इस तरह से ये neck बन गया है और ये अंदर की जो है पट्टी, इसको भी मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पलट के यहाँ पर सिलाई लगा दी है। बाद में हम इसको यहाँ पर तुरपाई कर लेंगे। फ्रेंड्स देखिए, हम बिना bukram के भी एकदम फिनिशिंग के साथ गले को बना सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं अगले इसी तरह के नए वीडियो के साथ।